Poonam Creation में आप सभी का स्वागत है। Poonam Creation में आज हम देखने वाले हैं हिंदी निबंध लेखन तोता पर निबंध, मेरा प्रिय पक्षी तोता। कृपया वीडियो पूरा देखिए, पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिए। मुझे सारे पक्षियों में तोता बहुत अच्छा लगता है। तोता एक जंगली पक्षी है। लोग इसको पकड़कर पालतू बना लेते हैं, उसे आकर्षक पिंजड़े में रखते हैं, उसके साथ बातें करते और खेलते हैं। तोता एक बहुत ही सुंदर पक्षी है। यह लगभग सभी देशों में पाया जाता है। यह विशेष रूप से न्यूजीलैंड में पाया जाता है। इसे भारत के खेतों में और जंगलों में पाया जाता है। कई बार इन्हें घरों की छतों पर भी बैठा हुआ पाया जाता है। तोता हरे रंग का होता है और इसकी चोंच लाल रंग की होती है। इसकी चोंच मुड़ी हुई होती है और बहुत ही नुकीली भी होती है। इसके गले पर लाल और काले रंग के वृत्त बने होते हैं। कुछ तोतों के गले में लाल रंग की माला बनी होती है और उन तोतों को कंठी वाले तोते भी कहा जाता है। तोते रंग बिरंगे होते हैं, लेकिन उनके अंडे पूरे सफ़ेद रंग के ही होते हैं। तोते की औसतन आयु 15 से 20 साल होती है, लेकिन कुछ प्रजाति ऐसी हैं जो 60 साल से भी जी सकती हैं। यह एकमात्र ऐसा पक्षी है जो अपने पंजों से भोजन पकड़ सकता है। तोता एक शाकाहारी पक्षी है। तोता ज़्यादातर मिर्च, फल, बीज आदि खाता है। इसे आम और अमरूद बहुत ही पसंद है। कुछ तोते मांसाहारी भी होते हैं और वह छोटे-छोटे कीड़े भी खाते हैं। तोते को मनुष्य प्राचीन समय से ही पालता आ रहा है। तोता नकल करने में बहुत ही माहिर होता है। वह मनुष्य की बोली बोलना आसानी से सीख जाता है। बाजार में बहुत से बोलने वाले तोते दिखाई देते हैं। तोते झुंड में रहना पसंद करते हैं। यह पेड़ों में घोंसला बनाकर रहते हैं। तोते नीचे ही उड़ते हैं, लेकिन बहुत ही तेज़ी से उड़ते हैं। नर और मादा तोते दिखने में एक जैसे ही लगते हैं। समय के साथ-साथ नर तोते की गर्दन रंगीन होती जाती है और बहुत ही सुंदर लगती है। धीरे-धीरे तोते कम होते जा रहे हैं क्योंकि पेड़ों की कटाई बढ़ रही है और चील, सांप आदि भी इन्हें मार देते हैं। तोता एक बहुत ही प्यारा पक्षी है जिन्हें हम बहुत ही प्यार से अपने घर में रखते हैं। तोते हमारे साथ रहकर कई सारी चीज़ों को सीख लेते हैं। तोतों के साथ रहना भी हमें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हमें उन्हें अपनी खुशियों के लिए पिंजरे में कैद करने नहीं रखना चाहिए। जैसे हमें खुली आज़ादी में जीना पसंद है, उसी प्रकार किसी भी पक्षी को आज़ादी से रखना और खुले आकाश में उड़ना पसंद होता है। इसीलिए किसी भी पक्षी को पिंजरे में रखना बहुत ही गलत बात है।
हमें ऐसा नहीं करना चाहिए और तोते को भी खुले आसमान में उड़ने के लिए छोड़ देना चाहिए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।